चाचा चौधरी चोर और कॉंस्टेबल बारो एक दिन रास्ते में साबो एक चोर भाग गया है क्या इस शकल का आदमी तुमने इधर कहीं देखा है? नहीं कॉंस्टेबल बारो धन्यवाद पहलवान तुम्हारा चौड़ा जिसमे एक आदमी को छुपाने के लिए उप्युक्त है ये तो वही चोर है अब तुम मुझे नहीं पकड सकते साबो जानते हो एक चोर को छुपाना उत्मा ही जुर्म है जितना की चोर ही करना मुझे ग्यान नहीं था कि चोर मेरे पीछे चुपा है मुझे एक मौका दो मैं उसे पकड कर तुम्हारे हवाले कर दूँगा ठीक है साबो चोर के पीछे जाता है वह जा रहा है चोर ओ वह बड़ा आदमी मुझे पकडने आ रहा है अगर चलती बस का हेंडल मेरे हाथ में आ जाए तो मैं बच कर निकल सकता हूँ वो चोर हेंडल पकड लेता है ओ ओ ओ ओ अब तुम मुझे नहीं पकड सकते वह बस सुपर फास्ट है मुझे और तेज भागना होगा आखिर कार साबू चोर को पकड लेता है आह आ गया पकड में देखा लंबी टांगे भी चोर को पकडने में उपयोगी होती है याद रखो कानून के पंजे से कोई नहीं बस सकता कांस्टेबल अगर इजाज़त हो तो मैं अपने घर में कह दूँ कि मैं आज खाना बाहर खाऊंगा अगर तुम फिर रफू चकर हो गए तो नहीं तुम दर्वाजे पर पहरा देते रहो कांस्टेबल दर्वाजे पर खड़ा हो जाता है अच्छा जाओ जल्दी लोटना तभी चाचा चौधरी वहां आते हैं कांस्टेबल बारो कैसे बैटे हो चाचा चौधरी मैं यहां पहरा दे रहा हूँ मुझरी मकान के अंदर गया है तब तो पंचे उड़ गया समझो क्या मतलब मेरे साथ आओ मतलब समझाता हूँ जिसको तुम मकान समझेते वह फिल्म की शूटिंग के लिए लगाया गया सेट है मेरी नौकरी गई समझो हम तुम्हारी नौकरी नहीं जाने देंगे देखो रोकेट जमीन सूँकर पता लगा रहा है कि चोर किस तरफ गया है तब ही रोकेट एक तरफ दोड लगा देता है वह गया रोकेट और चोर हैं चोर दोडता हुआ वापस आता है कांस्टेबल बारो अपना चोड समभालो अब तुम्हारा कोई बहाना नहीं चलेगा